नमस्कार, Live Cities में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। इस वक्त की बड़ी खबर, बिहार में बड़ा नाव हादसा हुआ है। जी हां, दरअसल Chhapra से बड़ी खबर सामने आ रही है, जहां सरयू नदी में नाव पलट जाती है और उसमें सवार जितने लोग होते हैं वो नदी में आ जाते हैं और तीन लोगों की मौत हो जाती है। जी हां, दरअसल बड़ी खबर सामने आ रही है कि तीन लोगों की मौत हो गई है और वहीं सोलह लोग अभी भी लापता है। यह सोलह के सोलह लोग जो हैं वो किसान हैं। तो देखिए बड़ी खबर सामने आ रही है, Chhapra के मांझी में बुधवार की शाम यानी आज शाम सरयू नदी में नाव पलट गई। यह नाव हादसा मटियार घाट पर हुआ है और इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो गई है और वही खबर निकलकर सामने आ रही है कि करीब सोलह लोग लापता है। सोलह लोगों के लापता होने की खबर सामने आ रही है। बताया जा रहा है कि दियारा से खेती कर किसान घर लौट रहे थे, इसी दौरान नाव में पानी भरने लगा और थोड़ी देर में ही ये नाव पलट गई। घटना के बाद मौके पर अफरा तफरी मच गई है। फिलहाल एसडीआरएफ की टीम बुलाई गई है और मौके पर एसडीआरएफ की टीम भी पहुंची है और तमाम चीजों को खंगाला जा रहा है। जी हां, करीब सोलह लोगों की बात है, तीन लोगों का शव तो बरामद किया गया है, लेकिन सोलह किसान लोग जो है वो अभी भी लापता है। उन शवों को खंगाला जा रहा है और एसडीआरएफ की टीम भी वहां पर तैनात है। ये तमाम आप तस्वीरें देखिए, इस तस्वीर से आपको लग सकेगा कि इस बड़ा नाव हादसा में किस तरीके से माहौल कैसा बन गया है। अफरी अफरा तफरी का माहौल जो है वो देखने को मिल रहा है। ये तमाम आप तस्वीरें यहाँ पर देखिए। दरअसल ये जो तस्वीरें हैं वो Chhapra के मांझी थाना क्षेत्र की है और मटियार घाट पर ये नाव डूबी है। सोलह लोग लापता होने की खबर सामने आ रही है। इसमें तीन लोगों के शव जो है वो भी बरामद किए गए हैं, लेकिन इस मामले को लेकर डीएम और एसपी बहुत ही अलर्ट हैं और घटना स्थल पर पहुंचने को तैयार हैं। ये सभी घटना स्थल पर पहुंचने के लिए रवाना हो गए हैं। ये तमाम तस्वीरें देखिए, आज शाम की ही बात है जब आज शाम Chhapra में ये नाव जो है वो पलट जाती है। इस नाव में कितने लोग सवार थे नहीं थे, इसके बारे में पूरी तरीके से जानकारी अभी निकलकर सामने नहीं आ रही है। तमाम अपडेट्स भी हम आपको देंगे, लेकिन खबर निकलकर यही सामने आ रही है कि ये तमाम किसान थे जो कि सोलह किसान लापता हैं और सभी दियारा से खेती कर घर लौट रहे थे और क्या पता था कितना बड़ा हादसा हो जाएगा। तो देखिए बड़ी खबर सामने आ रही है Chhapra से कि एक बार फिर से बड़ा नाव हादसा हुआ है और अभी तीन लोगों का शव जो है उसे बरामद किया गया है। सोलह लोग अभी लापता है। एसडीआरएफ की टीम वहां पर पहुंची है और नदी में गए होंगे, खंगालेंगे और कितने लोगों को बाहर निकाला जा रहा है, कितने लोगों को बचाया जाएगा, यह भी देखने वाली बात होगी। चैनल को सब्सक्राइब करें, Facebook पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।